पॉलिटीशन दो तरह के होते हैं, बुरे और बहुत बुरे पॉलिटीशन अपने बाप के सगे नहीं होते हैं, ये वक्त पढ़ने पर किसी को भी अपना बाप बना लेते हैं, पॉलिटीशन से जाधा गंदा कुछ भी नहीं है इस दुनिया में, तो कोई भी जो बड़ी पार्टी हैं, बीजे पी, कॉंग्रेस, आम आदिमी, इनके जो हैं, जो इमेज सामने से चल रही है, आप ये मन सुचों कि वो सच्चे हैं, पॉलिटीशन इस दुनिया में सब से घटिया एक्टर्स हैं, दो कौडी के एक्टर्स जिसको कहते हैं ना, जिनको साला सीरियल में भी काम ना करें, मिले, वो साले सारे की सारे पॉलिटीशन हैं, मैं किसी के लिए बुछ वो नहीं कहना चाहता कि जिनको सब लोग जानते हैं आप केजरी वाल को ले लो जाये बहुत ही वाहियात एक्टर है, speech में देखलो, मोती जी को देखलो, मोती जी को बहुत बढ़ी हैं वो नहीं है, कभी मैं बहुत बार उनको अच्छे कामों के बारे में भी बता चुका हूँ, क्या बोलते रहते हैं उनको खुद को ही नहीं पता चलता है, कभी याद नहीं हुए वाईचांस स्कृप्त, कुछ भी बोल जाते हैं, अभी बोल रहे हैं, मैं हेलिकॉप्टर से जब बाइरोड आ रहा था, यहार मतलब कभी बोल देते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी पटाओ और यह ऐसे बहुत सारे एक्जेम्पल्स हैं और मैं सिर्फ मोधी जी की बाती नहीं कर रहा हूँ यहां पर मोधी केजरी वालों की तो बाती नहीं हो रही है बात हो रही है जो अभी जो लोकल पार्टी तो महीं से बनती है जो लोकल पॉलिटीशन जीतने हैं हम जाके मोधी जी को वोट करनी रहें ना हम किजरी वालों को वोट कर रहें हम तो पार्टी को वोट करते हैं पार्शाद काउंसलर वो जो हमारे आसपास के इलाके से जो इलेक्शन में खड़े होते हैं तो अब सवाल यह उठता है कि यार बीजेपी को वोट नहीं करेंगे इतने टाइम से जो रूलिंग पार्टी में चल रही है न दो बार से पिछली बार आ गई है 2014 में जीती 2019 में जीती अब उसको वोट देनी की ज़रूरत नहीं है उसको वोट इसलिए नहीं देना है क्योंकि फिर वो पूरे के पूरे साले सत्ता में आके पूरा डेमो क्रेसी को ह वोट मत दो विए पी जेपी अभी चल रहे है रूल पे वो नीज समझती किसी को आदमी को आदमी नी समझते बीजेपी वाले मेरे यांकर जितने पॉलिटीशन से इसमें 90 बार्श तो तो गूदेवदमाश है ठीक है ठोड़ा बहुत एक दो पॉलिटीशन है जैसे नितिन नितिन गटगरी साब तो भाई सबसे तकड़ा जो काम किया वो नितिन गटगरी साब ने किया है पुरे देश दुनिया में लेकिन जो यहां के MP, MLA, जो भी BJP के हैं भाई बहुत जादा नल्ले हैं, कोई काम धाम नहीं करते हैं, किसी वो उनके उपर ही होड़ाय लो, कोई का MP के पॉलिटीशन बन जाओ, उसके बाद कोई काम धाम नहीं, मज़े ही मज़े, कॉंग्रेस का भी पॉलिटीशन जो भी यहां पर बिकट चोर, आम आदमी की पार्टी की तरफ से एक बंदे को टिकेट मिली होई, वो भी बिकट चोर, अब देखो जो आदमी MLA की टिकेट क मैं आपको रेट बता देता हूँ, रूलिंग पार्टी से अगर कोई बंदा MLA की टिकेट ले रहा है, तो वो कम से कम, कम से कम आट से 10 करोड रुपे की MLA की टिकेट है, दो से 3 करोड रुपे की पार्षद यानि की कांसलर की टिकेट है, अब उससे नीचे अगर जैसे कॉं पैंपेन पर इतना लाखो रुपे, करोडो रुपे ये लोग लगाते हैं, तो उसको ये लोग वसूल भी तो करते हैं, और वसूल कैसे होता है, वो आम जंता के पैसे से वसूल आ जाता है, तो भाई, बीजेपी और कॉंग्रेस को तो बिल्गुली काट दो, इसको तो पार्टी है, और जहां कॉंग्रेस रूलिंग में है, तो कॉंग्रेस का भी सेम बंद हैगा, आप ये देखो कि उन लोगों ने, भाई देखो, थोड़ा सा होम वक्तों करना पड़ेगा, मेरे वीडियो बनाने से खाली काम नहीं चलेगा, कुछ होम वक्तों आपको भी करना पड़ेगा, आप ये देखो, आपके शहर ने कितनी तरक्की उनकी देख रेक में करी है, उन लोगों ने कितने काम करे हैं, आप ये देखो, ये मत देखो, ये मत देखो, ये मत देखो, जो जेंजी जो क्राउड है भाई, उनको तो मुझे लगता भी नहीं है, कि उनको ये election की कोई फिकर पड़ी भी है मैं millennials की बात कर रहा हूँ जो लोग सच में vote डालने जाते हैं vote देना अपना अधिकार समझते हैं यह जैंजी तो मुझे लगता नहीं यह अभी vote डालने जाने भी वाले हैं यह नहीं जाने वाले हैं जैंजी लोग vote नहीं देंगे तो वो लोग मेरे वीडियो नहीं भी देखते मुझे फरक भी नहीं पड़ता है मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो लोग थोड़ा बहुत देश के बारे में सोचते हैं जो लोग थोड़ी बहुत अपने देश में कानून व्यवस्ता धंकी देखना चाते हैं तो को भी मैं बोलता हूं चलो अगर यह बात है कि मेरी वीडियो पहुंच भी जागर पॉलिटीशन को देख भी ले भाई आप आज की रेट में भी इतनी बाबा आदम के जमाने की सौ साल पुरानी मार्केटिंग कर रहे हैं अपने डिजिटल मार्केटिंग का जमाना यह साले आ प्कॉरारा लटनर ईतनेभी है ना सब जोडे घड़े योवानेता यूवानेता कया यूवानेता है क्या यूवानेता बनने के अलावा पसक्ल соверш iki लिए पिनकेश यूवानेता के लिए यह किसकी मदद करिया आज तक है कि कुन कितने कंटेर्बीन हैं कि तन वस बशतरे कि भbeh द्वार्ट लोगों में पूली छोले बाट दिया तो बले काम हो गए इसको अच्छा काम के तो रोज गरे और हम तो हैर उसों कर Lu can सब जगे होगा तो मैं तो यह देखता हूं कि और घर पे देखो वोट मांगने कोई नहीं आता अब वो टाइम चला गया यह जो लोग जवान मुवी को बोले तरह शारुक खान ने सही बात बोली ती अब की बार कि तुम है घर पे वोट मांगे आएंगे तो उसके लिए इस् कान सी नशा किया था इसने डायलोग बोलते टे अंब और कौन सा वो राइटर ता जिसने डायलोग लिकादा तेरा वाब वोट मांगने आता है घर पे कौन 사 पलिटिशन डागा वोट मांगने आता है यह तूमें लग रहा jin यह मले के घर गर जाके वोट मांग नहीं अपनी तुम पतरी कैसे देख ले तुम जेल कैसे लेते हो यार ऐसे घटी एक्टरों को तो भाई कोई पॉलिटीशन घर घर नहीं आता वोट मांगने के लिए मैं तो कहा रहा हूं जहां भी अपनी वीडियो बनाओ और बताओ लोगों को कि तुमने इस देख शहर के लिए क्या क्या काम करें दस साल से तुम्हारी सरकार चल रही थी बीजेपी की अपने काम गिनव पदो केजरीवाल ने एक एक बोतल शराब पे एक एक पेटी पे बाई वन गेट वन दिल्ली में चला दिया था अरे दूद की धहली पे चलाता ना शराब पे क्यों चला रहा है लोगडाउन में केजरीवाल ने भी कॉपी करा है शुरवात तो बीजेपी ने करी थी में होगी तो भाई चोटे मोटे तुछ मत नेता तो उनको फॉलो करेंगे और वो कर भी रहे थी उन्होंने किया आज जेल में डाल दिया यह उकात छोड़ी तो बीजेपी को तो वोट देना ही मत अपने राइवल्स को सब को उन्होंने क्या करा अपनी टीम में मिला लिया और वो ही केंडिडेट जो कल तक बीजेपी को गाली दे रहे थे कॉंग्रेस के हो चाहे वो आमादमी के हो आज बीजेपी में चले गए बीजेपी बढ़िया हो गई उनके लिए खौफ डर क्योंकि मेरे भाई हमाम में सबनंगे हैं उनको पता है हमने बुरे काम करे हैं और उनका काला चिठा सारा का सारा बीजेपी क्या करती है बीजेपी पहले उसके उपर से एडी छोड़ देती है कुछ भी जासू छोड़ देती है आपने आश्रम मूवी में देखा नहीं ता कैसे मिलाते हैं वो पार्टी में यह क्या करते हैं पहले इसकी जनम गुंडली निक आलगे लाते हैं तो पता चल जाता है इसके कहाँ नंगा का पहर चल रहे हैं कहाँ कहां से इसकी आमंदनिया कहा से घुसखाता पता चल जाता है सारा का सारा उसके बाद उसके ओपर एडी छोड़ दी जाती है फिर जब वो फज जाता है पता तो है यह सबूत हाथ लंगे और सबूत नहीं यह सबूत तो बना दिये जाते हैं नाड़े तो सबके ढीले हैं एक से एक बड़िया से बड़िया एक्ट्रेस इनके पास भेश देते हैं ऑफ से बाद को घाली बग्रह ने कहाना वीडियो के शुरू में पॉले होते हैं या बहुत बूर रहे होते हैं अच्छे नहीं होते हैं ये अपने बाप के भी सजी नहीं होते है मेरे भाई पॉलिटीशन तुम्हारे शहर में अब सवाल इसका जवाब दे रहा हूँ कि वोट किसको दे बुराई अगर इन भी करने पर आगे अगर मैं बता हूँ यह कितने बुर इनके काले चेटे तो भाई यह 24 घंटे की वीडियो भी कम बढ़ जाएगी सवाल यह आता है जिसका आप जब चाहे गिरेबान पकड़ सको जो आपके घर वाकई में वोट मांगने आ रहा हो जो इस वक्त को जानता हो करन्ट स्टेटस को जानता हो जो एक उनपे की टिकट ना खरीदे ओपन केंडिडेट को वोट दो मैं कराओ सारी मिली जूली सरकार बनाओ ओपन कें केंडिडेट जो दिल से सेवा करना चाहते हैं फिर आप कभी भी जाके उनका गिरेवान पकड़ लो क्योंकि उनको अभी तक वो नशाई ही नहीं मिला वो नशा लगने ही मत दो पॉलिटिक्स का नशाई ही मत लगने दो उसका घर पताओगा आपको फलानी कॉलनी में रहता यह बीजयपी के पॉलेडिशन कॉंगरीस के पॉलेडिशन हुश्य यह साले महलो में लिए मैं कानूम के इतना सक्त खिलाफ होता हूँ कभी-गभी चाहे वो शुशान जिंग राजपूत का केस हो चाहे वो दिशा सालियान का केस हो फरीदबाद में और भी छोटे-बोटे बहुत मसले होते लेकिन मेरे हाद में पावर नहीं है भाई तो मैं क्या करूँ मैं कैसे हेल्प करूँ हमारी कोई सुनवाई नहीं होती है तो अपन कैसे हेल्प कर सकते हैं हेल्प ऐसे ही कर सकते कि भाई अपने को आना पड़ेगा इस गंदभी में आना पड़ेगा भाई देखो अगर सफाई करनी है न तो अपने कपड़े भी गंदे करने ही पड़ेंगे और मै करूँगा मेरा एजेंडा है भाई मैं जब तक इस पॉलिटिक्स में ना आ जाओना जब तक मैं उस लोग सबा में ना बैठूँ और वहां खड़ा होंके जब मैं सवाल करूँगा उंगली दिखा के ऐसे क्योंकि मेरे हाथ में पावर होगी जनता मुझे बनाएगी तब एक रूपया निदूंगा किसी को है इनी ना तो प्रचार करने के लिए पैसे हैं ना जूटी रैली करने के लिए मेरे पास पैसे हैं क्योंकि जूटी रैली करने के लिए भाई डेड़ दो लाख रुपे चाहिए ही चाहिए वहां जूटी पब्लिक जोड़ दी हैं उनके हैं मठ्रियां लानी है चाहिगा इंतिजाम करना मेरे पास तो वह इना ध्रीन्षा मैं कि मैं नएंस में जोती सी घाड़ी घारी चार साल पुरानी और वही रहे जानी के पैसे सब्सक्राइब अपने पास से बढ़े ते रहा है अपने को जरॉब यह ना वोटाइब देके खरीदूंगा ना शराब फ्री दूंगा ना दूद्ध दही दूंगा भाई फ्री नहीं होता कुछ भी इस दुनिया में फ्री देने वाला इसका मतलब तुम पर हराम की कमाई या भी राहूल गांदी कह रहा था हमारी पार्टी को तुम जितादो हर सालाना बेरोजगार उर भाहिलाओं को एक लाख रुपे सालाना दिया जग काँ से लाएगा टेक्स के पैसे से देगा और फिर जंता को लुटो अब आगा अभे लाल्च में मत आओ हरामो फिर दूबारे से मरोगे लालच में मत पड़ो ये देखो तुम्हारे शहर का वाकई में कौन देख रहे करता है मेरी गिरेवाद तुम जम्मर्जी आगे पकड़ ले ना 932 में रहता हूँ सेक्टर 19 फरीदबाद ये जिम है सेक्टर 19 में ये जम्मर्जी आजाना जिम पर सबके लिए दरवाजे खुले हुए सुब़ 6 बजे से रात के 10 बजे तक यहीं मिलूँगा कई नहीं जाता फरीदबाद में कसम से बता रो दूर दूर से लोग आएंगे मेरा सिर्फ एग ये जंड़ा है साफ सफाई सबसे पहला है मेरा जंड़ा है और क्राइम खतम करना सबसे बड़े क्रिमिनल कौन है पुलीस वाल है सक्ति कर दो एक सेगिन में क्राइम हो ही नहीं सकता इनसे बड़ा क्रिमिनल को ही नहीं है हॉस्पिटल में जितनी लूट है सारी बंद तीन चीजे करनी है पुलीस वालों पे गंड्रोल दूसरा हॉस्पिटल में जितनी लूट हो रही है वो तीसरा स्कूल में जो हो रही है जो एजुकेशन सिस्टम में एजुकेशन सिस्टम बुरा नहीं है लूट बहुत है स्कूल में लूट बहुत जाबा है स्कूल वाले ने मॉल बना रखा जहां वो यूनिफॉर्म बेजते हैं किताबे बेजते हैं चोटे-मोटे फंक्शन के नाम पर पैसे एड़ते हैं पेरेंट से पढ़ाई तो बच्चा क्ट्यूशन में करता है जहां की फीज कितनी है 1500 रुपे स्कूलों की फीज कितनी है नॉर्माली 30-35 रुपे तीन महीने की फीज है मेरा मेटा जिस स्कूल में जाता रावली इंटरनेशनल में तीन महीने की फीज 30,000 है ट्रांस्पोर्डेशन अलग मैं मान तो इससे भी बहुत अब बोलो के डीपीज की तो इतनी भी जाता तो शर्मानी चीए न हम सब को की हम बिना किसी मतलब से इतनी इतनी फीज दे रहे है और कुछ नहीं सिखाते स्कूलों में कुछ नहीं सारा तो हमबर घर पे दे रहे ब बगीचा कोई बड़े बड़े बोल नी बोल रहा मैं अगरीवों को यह दे दूँगा वो दे दूँगा कुछ नहीं आप जिस शहर में रह रहे हो वो शहर आपको सबसे जादा पूरे भारत का सबसे जादा साफ सुतरा शहर मिलेगा इस वीडियो के थुरू ही मैं घर घर तक महचूंगा इस साल नहीं कोई बात नहीं अगली बार से ही अगली बार नहीं अगली बार से ही कभी तो लोगों की आँखे खुलेंगे कभी तो वो लोग सोचेंगे कि यार एक डंके केंडिडेट को वोट देनी चाहिए यह हमारे बीच का बंदा और नहीं है और फरिद बाद मैं यह गहरा हूँ किसी पनठिकुलर बिरादरी को बहुट मत दो बहुत टाइम से गुजरों की सरकार चल रही है भाई मैं यह नहीं कहला कि यहार इसे तने सालों से लगातार तो वोट देंके जताय जा रहे हूं पहले वह इसको खतम करना चाए और किसी को बनाओ अभी देखो ना क्या नाम है नयाब सिंग सैनी को CM बनाया गया हरियाना का तो यहां से भी मैं चाहता हूँ कोई नकोई इस बार दलित आये फरीदाबाद से कोई नकोई आना चाहिए यार दलित इस बार बन जाये पीछे गूजर क्यों लिखावाता है किसली लिखवाते है गूजर भाई तुम खुदी अपने नाम को इतना मिट्टी में डुबाये हुए गूजर मतलब मेरे जिम में लोग आते हैं तुम यकीन निकरो को कोई यह नहीं बोलता कि खराब ग्राउड तो नहीं आता है पते क्य ना पट पट फट इदर से उदर तो फ़िद मचाना स्कॉर्प्यों ले लेना अल्टो की तरह दोडाना फिर उदर से उदर कोई रेड लाइड नहीं देखना है पता नहीं क्यूं भाई इनके बाप की सडक समझे लेते हैं जालक खरीद लेते तो यह चलो बहुत सारी पेसा नहीं खर चरा उसको जिताओ इसका मतलब उसके पास फाल्टू के प्रचार पेसा नहीं घर चराओ तो आप पता लगाओ आपके शहर से कौन इट ए डिट ए बीज़ैपी और कॉंग्रेस को तो मत देना मेरे भाई मून बटा रहा हूं तो अगली बार election ही नहीं होंगे कहीं democracy खतम हो जाएगी अगर democracy बचाए रखनी है तो सरकार हमेशा मिली जूली होनी चाहिए जन्यवाद